आपने सुना है कि नरेंद्र मोदी जी बीजेपी उत्तर प्रदेश में क्योटों की एक सीट जीत रहे है भाईयो और बैनो लड़ाई इस कॉंस्टिटिउशन की है सम्विदान की लड़ाई है बीजेपी आरेसेस इस पर आक्रमन कर रहे है और मैं उनको कहना चाहता हूँ अम्बेटकर जी का सम्विदान महत्मा गांदी जी का सम्विदान जवाला नहरू हिंदुस्तान का सम्विदान कोई भी शक्ति इसको पाड़ कर फेक नहीं सकती है यह जंता का सम्विदान है भाईयों और बेनों नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों को अरब पती बनाया है सारा का सारा फाइदा उन्होंने 22 लोगों को दिल्वाया अब हम करोणों लाग पती बनाने जा रहे हैं करोणों लाग पती हिंदुस्तान के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी नाम क्या आपका जैसे सादू पतेल जी जो है ऐसे लोगों की लिस्ट बनेगी करोणों लोगों की लिस्ट बनेगी हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और फिर करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में ठका ठक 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 साल के एक लाग रुपे महीने के 8500 रुपे हम डालेंगे बाई और बहनों किसानों को पहली बार कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस और कर्जा माफ हमारी सरकार करने जा रही है हिंदुस्तान के किसानों को अनाज के लिए शुगर केन के लिए आलू के लिए कपास के लिए हम गैरंटी करके कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस कम से कम दाम उनको हम देने जा रहे हैं यहां जो युवाएं हैं आपके बैंक अकाउंट में भी ठका ठक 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 होने जा रहा है आठ हजार पांच सो रुपे बेरोजगार ग्रैजुएट्स कॉलेज उनिवर्सिटी ग्रैजुएट्स के बैंक अकाउंट में साल का एक लाक रुपे और बेहतरीन प्रेनिंग आपको हम देने जा रहे हैं बाई और बेहनों हिंदोस्तान की अर्द्विवस्ता को नरेंद्र मोदी ने कतम किया हम आपके जेब में पैसा डाल कर हिंदोस्तान की अर्द्विवस्ता को जंप स्टार्ट करने जा रहे हैं जैसे मोटर साइकल के पैट्रोल में के फ्यूल टैंक में पैट्रोल डाला जाता है और पिर चाबी गुमाई जाती है वैसे ही हम आपके फ्यूल टैंक में करोणों लोगों के फ्यूल टैंक में साल का एक लाग रुपे ठका ठक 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 डाल रहे हैं भाई और बेनों अगनिवीर स्कीम है इस स्कीम को हम कुड़े दान में फेकेंगे जो पुराना तरीका था एक तरीके के शहीद पेंचर्ड कैंटीन जो हम सब जवानों को देते थे वो ही हम फिर से करेंगे अगरिवीर को हम बंद करेंगे, कतम करेंगे, कुड़े डान में फेकेंगे मजदूरों को आज मन्रेगा में 250 रुपए मिलता है हम मजदूरों को 400 रुपए मन्रेगा में और आशा और आंगनवारी महिलाओं को दुगनी आमदनी देने जा रहे हैं भाईों और बेनों, समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी की पार्टनर्शिप है यहाँ पे हमारे हजारों बबबर शेर कार्य करता आए है मैं आपको कहना चाहता हूँ अब आप बीजेपी, आरेसेस के कार्य करता होगे, सामने खड़े हो जाओ पोलिंग बूत में खड़े हो जाओ, और यहाँ के प्रत्याशी को पांच लाक वोटों से जिताओ मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ दिल से धन्यवाद करता हूँ, आप इतनी गर्मी में आए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जेहिद यहाँ पे हमारे कैंडिडेट रेवती रमन सिंग जी है, इनको उजवल रमन सिंग जी है इनको आप भारी बहुमत से जिताइए नरेंद्र मोदी जी को क्योटो पहुचाना है, क्योटो मंच पर मैं अपने तमाम साथियों से निवेदन करूँगा कि हम लोग अपनी बात आपके बीच में रखने आए है मैं जानता हूँ कि आपका उस्सा बड़ा है, जोश बड़ा है लेकिन ये उस्सा और जोश ये उस्सा और जोश हमें अपनी बोर्ट डालने की तारिंग तक के लिए रखना है इसलिए मंच पर बैटे हुए यहां के बहुत ही पुराने नेता पूर्व राजज़वा में सारसाथ रहे कोवार रेप्ति रमर्शिंगी पार्टी के कॉंगेस पार्टी के प्रित्यासी और इंडिया गड़वन्दन के पित्यासी नौज़वान साती उज्वन अमन जी प्रमोत तिवारी जी प्रदी मिश्री जी अरुन तिवारी जी नरेन सिंग जी महफूस धासाथ हमारी पार्टी के बिधायक संदीप पडे जी समाजवादी पार्टी के जिनाफ धैक और हमारे समाजवादी पार्टी के सभी संगठन के पदादिकारी कांगेस पार्टी के सभी पदादिकारी और इस चुनावी जन सभा में आप से मिलने के लिए आप से मदद के लिए सयोग माँगने के लिए कांगेस पार्टी के नेता राओ गांदी जी हम समे मिलकर के आप से मदद और सयोग माँगने आये हैं अभी हम लोग फूलपूर लोगसभा से लौट करके आए हैं जैसा यहां जोज देखने को मिलना है वैसा ही जोज उस्सा फूलपूर में था और इस इस इलाके में यह पहली बार उस्सा नहीं दिखाई दे रहा है मुझे याद है जब मैं पिछले चुनाओ में आपके बीच में आया था आज तो मैं आपसे बोल भी पा रहा हूँ उस समय जब आया था तो आपसे अपनी बात भी नहीं रख पाए थे लेकिन उसके बाबजूद भी आपने समाजवादी पार्टी को एक बोल दिया था और हमारी पार्टी के जहां संदीप पटेल जीते थे वहीं हमारे कुछ साथी थोड़े बोटों से रह गए थे ये चुनाव कोई सामान चुनाव नहीं है ये चुनाव सामान चुनाव नहीं है 24 का ये चुनाव लोगतंद बचाने का है जिस तरीके से सम्विनान मंत्ळन हुआ था उसी तरी के से इस बार सम्मिदान मंतन होने जा रहा है एक तरह वो लोग हैं जो सम्मिदान को ख़तम करना चाहते हैं दूसी तरह हम और आप लोग हैं जो सम्मिदान को बचाना चाहते हैं बताओ सम्मिदान बचाओगे यहां पर जो हमारा किसान ख़ला है जानता होगा उसकी आएग्डु हुनी नहीं हुई गिसान ने अज़ मत्या कर लिए और दिल्ली की दस साल की सरकार में एक लाख किसान अज़ मत्या कर चुके हैं इन्हों ने किसानों की अभाज दूआने के लिए नजाने क्या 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 पुलिफ पिसासन और आंदोलन को समय समय दमाने का काम किया लेकिन किसानों का आंदोलन रुका नहीं आने वाले समय में जहां किसानों की मदद होने जा रही है उनके कर्ज के लिए बिवस्था की जा रही है वहीं उनकी खुशाली के लिए फसल की MSP देने के लिए भी कानूनी अधिकार बनाने जा रहे हैं ये BJP वाले हमारी जान हमारी आपकी जान के और समिधान के पीछे पड़े हैं ये BJP वाले वैक्सिन लगवा के हमारी आपके जान के और समिधान के पीछे पड़े हैं सम्भिधान बचेगा तो हमें नौकरी मिलेगी सम्भिधान बचेगा तो PDA परिवार का सम्भान बढ़ेगा सम्भिधान बचेगा तो रोजगार आएंगे इन बीजेपी वालों ने सब परीशार रद करा दी सब कोशन पेपर लीग करा दिये ये नौजवान जो आए हैं इनका भविध संदकार में डाल दिया मैं नौजवानों से कहके जा रहा हूँ ये बीजेपी वाले ने न केवल आपको नौकरी के लिए धोका दिया है बलकि आपके एक तहाई जीवन को बरबाद कर दिया हम आपको वरोसा दिला के जा रहे हैं नौकरी के साथ साथ सम्मान का रोजगार मिलेगा और जो इन्होंने अगनी वीर बिवस्ता लाई है अगनी वीर बिवस्ता हमेशा हमेशा के लिए खतम हो जाएगी जैसे पक्की नौकरी जैसे हमारा नौजबान पहले पक्की बरबी पहनता था वैसे ही पक्की नौकरी फाज में दिलाने का काम इंडिया करबदन करेगा इसलिए पीडिये एंडियो को हराएगा इनकी बातें जूटी निकली वादे जूटे निकले इन्होंने हर एक बर को ठगा है इसलिए हम आपसे अपील करना चाहते हैं आप सबसे अपील करना चाहते हैं कि उज्वल रमन उज्वल रमन इनकी मदद करना मदद करोगे इनकी सब लोग मिलकर के जिताओगे अपना बूत जिताओगे अपना बूत अपने बूत पे जाने के लिए घवरा तो नहीं जाओगे बूत पे जाकर के बोट डालेंगे इनका चुनाओचिन इनका चुनाओचिन तो जानते हैं इसलिए हाथ पर कांग्रेस के चुनाओचिन पर आप बोट डालना यही निमेदान हम और राउल जी आपसे करने आए हैं मुझे पूरा भरुसा है कि जब बोट पड़ेगा तो यह जीत करके जाएंगे चार चरणों में बीजेपी चारों खाने चित हो चुकी है उनका सफाया हो चुका है जनता का गुस्टा बड़ता चला जा रहा है साथ में चरण तक जनता का गुस्टा साथ में आसान पर होगा और बाद यह जनता पार्टी को अटाने का काम करेंगे कि अज़िए कि